Hello everyone, welcome to my channel wheel of fortune double one double one. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे हो गाइस। सो आज की जो वीडियो है वो Pick a card reading होने वाली है और आज का टॉपिक ये है कि आपके पर्सन, आप जिनके बारे में भी सोच रहे हो, आपके पार्टनर हो, फ्रेंड हो, एक्स हो, लवर हो, हस्बैंड वाइफ हो, कोई भी हो, उनके SECRET FEELINGS क्या हैं आपके लिए जो वो आपको कभी नहीं बताते या फिर वो हिडन रख देते हैं। ओके, सो ये हम देखेंगे। तो आज मैंने यहाँ पे दो पाइल्स रखा है, pile number one the lovers, pile number two friendliness. Video को पॉज कीजिए, थोड़ी देर मेडिटेट कीजिए, फिर इंट्यूटिवली जो भी पाइल आपको अट्रैक्ट कर रहा है उसे आप चूज़ कर लीजिए। सो ये एक टाइमलेस general reading है, जेंडर स्पेसिफिक भी नहीं है, तो मेल फीमेल आप लोग दोनों ही इसे देख सकते हो। ओके, तो अगर आपको पेड Personal readings करवानी है या energized फॉर्म में CRYSTALS, BRACELETS, pendants purchase करने for relationship, career, abundance etcetera या लेसन्स लेने हैं तो you can contact me on my WhatsApp number, video में भी दिख रहा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, INSTA ID, email ID है, तो वहाँ जाकर मुझे कॉन्टैक्ट करके अपनी बुकिंग्स करवा सकते हो गाइस। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अब बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। हेलो पाइल नंबर वन, जिन्होंने भी पाइल वन या फिर लवर्स को चूज़ किया है, देखते हैं आपके पर्सन की SECRET FEELINGS क्या हैं आपके लिए। सो गाइस, हमारे पास जो कार्ड्स आए हैं वो है page of cups, the magician, five of cups, the rebel, community, intensity, understanding, angel of balance, attachment and cornucopia. So जो साइंस आपके या फिर आपके पर्सन के हो सकते हैं वो है यहाँ पे लीब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस। जेमिनाई हमारे पास स्पेशली है, वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइशियस, कैंसर हमारे पास स्पेशली है, okay, Aries, Leo, Sagittarius, okay, and Taurus and Virgo भी है। ओके गाइज, सो ये आपके या फिर आपके पर्सन के साइंस हो सकते हैं या फिर ये साइंस आप लोगों के कहीं पे मौजूद हो सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन की SECRET FEELINGS क्या हैं आपके लिए। तो आपके जो पर्सन है वो अगर आप लोग सेपरेशन में हो तो आपको खोने से डर रहे हैं, वो हमेशा डरते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा पेन महसूस होता है, दुख में रहते हैं। ठीक है, हो सकता है ये पर्सन आपको जताए ना, इन्हें ऐसा लगता है कि उन्हों-, उन्होंने आपको खो दिया है, बहुत ज़्यादा पछताते हैं, बहुत ज़्यादा गिल्ट में रहते हैं। ठीक है, अगर आप लोग बिल्कुल सेपरेशन में हो, बातचीत बिल्कुल नहीं होती है, तो ये पर्सन डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पछता रहे हैं, बहुत ज़्यादा डर रहे हैं आपको खोने से। एंड ये जो पर्सन है आपको मैनिफेस्ट करते हैं गाइस। ओके, ये पर्सन आपको वापस पाना चाहते हैं। इनकी SECRET FEELINGS ये हैं कि आपको मैनिफेस्ट करते हैं। हो सकता है कि इनको पता हो लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में, मैनिफेस्टेशन टेक्निक्स के बारे में, या फिर ऐसे भी ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट करते हैं। ओके, यानी फिर से आपके साथ नई शुरुआत करना चाहते हैं, फिर से ये पर्सन आपके करीब आना चाहते हैं, अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना चाहते हैं।
ओके, लेकिन हिचकिचाते हैं। ओके, इनकी SECRET FEELINGS ये हो सकता है कि आपको पता नहीं लगने देते हैं कि कितने ज़्यादा दुख में हैं आपसे दूर जाकर। हो सकता है कि ये खुद दूर गए थे, आप उनसे दूर गए थे, कोई भी सिचुएशंस हो, पर ये जो पर्सन है आपको खोने से डरते रहते हैं, पछताते रहते हैं, इनको कहीं और चीज़ में मन नहीं लगता। ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहते हैं विद the rebel. ये पर्सन आपके पैशनेटली आपके करीब आना चाहते हैं। ओके, मतलब बिना कोई सोचे समझे अपने अकॉर्डिंगली अपना स्टैंड लेकर ये पर्सन डिसीजन लेकर आपके तरफ आना चाहते हैं। एंड इंटेंसिटी से ये जो पर्सन है ना आपकी तरफ बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी फील करते हैं, बहुत ज़्यादा इंटेंस कनेक्शन है। The lovers आपने चूज़ किया है, तो ये जो पर्सन है और आप दोनों ट्विन फ्लेम जर्नी में हो सकते हो। ओके, ये जो पर्सन है बहुत ही ज़्यादा इंटेंसिटी फील करते हैं, खिंचाव महसूस करते हैं, एक स्ट्रॉन्ग पुल फील करते हैं आपकी तरफ, ठीक है। हो सकता है कि ये पर्सन आपको बताते ना हो, आपको भी ऐसा ही फीलिंग होता होगा अगर आप लोग ट्विन फ्लेम जर्नी में हो तो आपका पर्सन को भी बहुत ज़्यादा फील होता है, एक पुल महसूस होता है, एक खिंचाव महसूस होता है, जो ये हो सकता है कभी आपको बताया ना, एक्सप्रेस ना करें, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, पेज ऑफ कप्स दो बार आया है। ये जो पर्सन है आपके तरफ आके आपको समझना चाहते हैं। हो सकता है आप दोनों की कंपैटिबिलिटी उतनी ज़्यादा खास नहीं थी, लेकिन ये जो पर्सन आपको समझना चाहते हैं उनकी SECRET FEELINGS हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस हो, आपके अंदर बहुत सारे सीक्रेट्स हैं, आपके अंदर बहुत सारी मिस्ट्रीज़ हैं जो ये पर्सन जानना चाहते हैं। बट ये पर्सन हो सकता है कि आपको एक्सप्रेस नहीं कर पाते या फिर पूछ नहीं पाते हैं वो चीज़ें। ओके, हो सकता है कि आप लोग ऑनलाइन मिले हो कुछ लोगों के लिए, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप लोग बहुत सारी गैदरिंग्स में मिले थे और आउट ऑफ नो वेयर आप दोनों की नज़रें एक दूसरे पर पड़ी, ठीक है। और ये जो पर्सन है फर्स्ट इंप्रेशन जैसा था, ये पर्सन आपको उस बारे में बात करना चाहते हैं, इनकी फीलिंग्स ऐसी दिख रही है मुझे। ओके, एंड ये पर्सन आपके साथ कहीं जाना चाह रहे हैं, कहीं पे अच्छी जगह में, ओके, लाइक, uh, कहीं पे गैदरिंग्स में, पार्टीज़ में। इनके SECRET FEELINGS हैं ये सब कि उनको आपको वापस पाना है, उनको आपके साथ टाइम स्पेंड करना है, उनको आपको समझना है। ओके, और ये जो पर्सन है आपके साथ बैलेंस चाहते हैं, एक बैलेंस कनेक्शन चाहते हैं आपके साथ। देखो अटैचमेंट कार्ड फिर से आया है, तो ये जो पर्सन है डेफिनेटली आपके साथ अटैचमेंट फील करते हैं। उन्हें ऐसा, उन्हें ऐसा लगता है कि वो आपको कभी let go नहीं कर पाएंगे, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं आपको, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं, अनकंडीशनल लव करते हैं। बट उस चीज़ को ये पर्सन एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, वो चीज़ को ये पर्सन जो है खुल के बता नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से आपको लगता है कि पता नहीं ये पर्सन लव करते भी है या लस्ट है या क्या है, या फिर बस टाइम पास है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं गाइस आपको, और SECRET FEELINGS मुझे यहाँ पे दिख रही है। देखो इसका मतलब ये है कि ये सब चीज़ें इस पर्सन ने कभी आपको बताई ही नहीं है, ठीक है, और बताई भी है तो थोड़ी बहुत बताइए, आधी अधूरी बात बताइए, ठीक है। और ये जो पर्सन आपके साथ अबंडेंट फील करते हैं, जब ये पर्सन आपके साथ होते हैं, देखो 11 नंबर कॉर्निकोपिया, यहाँ पे ट्रिपल इलेवन है, ठीक है, इलेवन इलेवन मजिशियन वन है। हो सकता है आपको ट्रिपल नंबर्स इलेवन इलेवन बहुत दिखते हो, सिक्स सिक्स बहुत दिखते हो, फाइव फाइव बहुत बहुत दिखते हो, ट्रिपल फाइव बहुत दिखते हो। तो बैलेंस, ठीक है, ये पर्सन आपके साथ बैलेंस चाहते हैं गाइस, ओके। ये पर्सन चाहते हैं कि आप दोनों का जो कनेक्शन है स्टेबल वे में, बैलेंस वे में चले, ठीक है, कोई अड़चने ना आए, कोई ऑब्स्टिकल्स ना आए, कोई मजबूरियाँ ना आए, कोई झगड़े ना हो, कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो, कोई परेशानी ना हो, आराम से स्मूथली चले। ये पर्सन आपके साथ रीयूनाइट होना चाहते हैं। अगर आप लोग सेपरेटेड हो, अगर कनेक्शन में हो, रिकनसाइल हो चुके हो, तो ये पर्सन आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। और ये पर्सन आपके साथ अबंडेंट फील करते हैं। जब ये पर्सन आपके साथ होते हैं तब इनको ऐसा लगता है कि इनके लाइफ में और इनको कुछ पाने की ज़रूरत नहीं है, इनके पास ऑलरेडी सब कुछ है और किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं करते ये पर्सन, ओके। इस पर्सन का ऐसा लगता है कि आपके अंदर सब कुछ मौजूद है जो एक इंसान के अंदर होना चाहिए, सब कुछ मौजूद है, ओके। तो ये पर्सन आपको एज अ होल देखते हैं, ठीक है, आपका आपको उन, उनको ऐसा लगता है कि आपके अंदर कुछ भी कमी नहीं है, ठीक है। और जब भी वो आप जब उनके पास जाते हो या फिर जब आप वो आपसे बात करते हो तो उन्हें ऐसा लगता है कि उनकी लाइफ खुशियों से भर गई, उनके लाइफ में सब कुछ आ चुका है, एक अबंडेंट सा फील करते हैं, किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होती है उस वक्त जिस वक्त ये पर्सन आपके साथ होते हैं। लेकिन हो सकता है कि ये पर्सन आपको बताई नहीं हो ये सब बातें, क्योंकि ये SECRET FEELINGS है, ओके। तो जब ये पर्सन आपसे मिलते हैं या आपसे कन्वर्सेशन करते हैं, चैट में हो, कॉल्स में हो, मिलकर हो, तो इस पर्सन को ऐसा लगता है कि मानो सब कुछ वो हासिल कर लिया उन्होंने। अगर उनकी कोई टेंशन रहती है, प्रेशर रहता है किसी चीज़ का, तो वो सब ये भूल जाते हैं। उनको लगता है कि ये सब कुछ नहीं है, सब आराम से हो जाएगा, ठीक है। तो आपका साथ पाके ये पर्सन अपने आप को भरा हुआ महसूस करते हैं, ठीक है। और इन्हें ऐसा लगता है इनको सारी खुशियाँ मिल चुकी है और इनको इतना ज़्यादा एक खिंचाव महसूस होता है कि उनको लगता है कि ये जल्द से जल्द आपके करीब आ पाए। लेकिन हो सकता है कि ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में भी हो और ये मूवमेंट लेना चाहते हैं आपकी तरफ, ट्रैवल करके आना चाहते हैं, लेकिन आ नहीं पाते हैं, ठीक है। हो सकता है कि आपने वॉक अवे कर दिया है, आपने पूरी तरीके से इग्नोर कर दिया है, तो ये पर्सन डरते रहते हैं कि शायद ये आपको खो देंगे, शायद इमोशंस ख़त्म हो गई है, ओके। और ये पर्सन चाहते हैं कि फिर से बैलेंस आए। और ये पर्सन ये भी मुझे दिख रहा है कि ये शायद एंजल्स के बारे में जानते हैं, ये शायद एंजल्स वगैरह में विश्वास रखते हैं, या फिर आपने कभी ये सब के बारे में उनसे बात की है, तो ये पर्सन जो है ना एंजल्स को भी प्रे करते हैं आपके लिए कि आप उनको वापस मिल जाओ, क्योंकि ये पर्सन आपको let go नहीं कर पा रहे। अगर ये आपको सोच, ये अगर इन्होंने ना मतलब दो दिन के लिए मूड बनाया कि मैं इस पर्सन से मूव ऑन कर जाऊँगा, लेकिन चौथे दिन में इस पर्सन को एक ऐसा इंटेंसिटी, ऐसा बॉन्ड, ऐसा खिंचाव महसूस होता है कि ये आपको let go नहीं कर पाते। सेम सिचुएशन आपका है, ओके। और इनकी जो SECRET FEELINGS ये भी दिख रही है कि ये पर्सन आपके साथ काम करना चाहते हैं, ठीक है। हो सकता है पार्टनरशिप में बिजनेस करना चाहते हैं, या फिर इनकी ऐसी ड्रीम थी कि आगे चल के अगर कुछ होगा तो आप दोनों करियर में दोनों साथ काम करोगे, जॉब हो या बिजनेस हो या कुछ सेटअप हो, तो ये पर्सन आपके साथ वर्क भी करना चाहते हैं प्रोफेशनली भी, ओके। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रहा है।
एंड अगर आप लोग गर्ल्स देख रहे हो इस वीडियो को तो मुझे ये दिख रहा है कि इनकी SECRET FEELINGS ये भी है कि ये जो पर्सन है आपको गाउन्स में देखना चाहते हैं, लॉन्ग गाउन्स में, स्लिट गाउन्स में, ओके, पूरे तरीके से रेडी होकर, ओके, ये सब मुझे दिख रहा है कि उनकी SECRET FEELINGS हैं। और इस पर्सन को ऐसा फील होता है कि आप दोनों का इन्फिनाइट कनेक्शन है, ठीक है। अगर आपको सोल कनेक्शन फील होता है या फिर आपको एक खिंचाव महसूस होता है तो सेम आपके पर्सन को होता है, बस इतना डिफरेंस है कि आपके जो पर्सन है वो एक्सप्लोर नहीं करते हैं, क्योंकि ये जो पर्सन है थोड़े से प्रैक्टिकल है, तो ये जो पर्सन है एक्सप्लोर नहीं कर पाते, लेकिन इनको भी वो सोल कनेक्शन महसूस होता है। उनको ऐसा लगता है कि इन्फिनाइट बॉन्ड है, आप दोनों रिश्ता ख़त्म करना चाहते हो तब भी ख़त्म नहीं होता है, फिर से चीज़ें स्टार्ट होने लग जाती हैं, ओके। और इस पर्सन ने सब कुछ ऑलमोस्ट पा लिया है, ठीक है। अगर इनके स्टेबिलिटी में प्रॉब्लम था, करियर में प्रॉब्लम था, तो ये धीरे धीरे इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे सारी चीज़ों को, ठीक है, पैसों को, अपने करियर को स्टेबल बनाने की, बाकी चीज़ों को, जो जो चीज़ें ज़रूरत है वो सब इकट्ठा कर रहे हैं ये पर्सन, ताकि ये पर्सन जल्द से जल्द आपके करीब आ पाए, ठीक है। तो ये तैयारी कहीं ना कहीं कर चुके हैं, उनको बहुत ज़्यादा सफलता मिल भी चुकी है और कुछ मिलने बाकी है। और ये पर्सन आपके, आपके लिए प्रपोजल लेके आना चाहते हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। लेकिन इनको थोड़ा सा हिचकिचाहट, हेजिटेशन हो रहा है, क्योंकि हो सकता है कि अगर ये एज में बड़े भी हैं आपसे या छोटे भी हैं, जो भी सिचुएशन है, लेकिन इनकी एनर्जी है थोड़ी इमेच्योर है, ठीक है, मतलब ये स्टेबल नहीं रह पाते हैं, ओके, थोड़े से इमेच्योर है, ज़्यादा मच्योर, मेच्योरिटी का हो सकता है बात करते हो, लेकिन जब रिलेशनशिप वगैरह में बात आती है तो ये पर्सन पीछे हट जाते हैं, ठीक है। तो ये सब है, बट डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा प्यार है और ये हो सकता है इस प्यार को आप शायद समझ ना पाते हो, आपको ऐसा लगता है कि नहीं, अगर ये पर्सन बोल भी रहे तब भी प्यार नहीं है, लेकिन प्यार बहुत ज़्यादा है। ये पर्सन आपको दिल से बहुत चाहते हैं, लेकिन कश्मकश में घिरे रहते हैं, ठीक है, कि क्या करना है क्या नहीं करना है, ओके। लेकिन प्यार बहुत ज़्यादा और ये सब SECRET FEELINGS है, तो डेफिनेटली इस पर्सन ने कभी भी डिस्क्लोज नहीं किया अच्छे से आपके साथ, ओके गाइस। सो ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आए। अगर पसंद आए, रेजोनेट हुई है तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए bye bye pile one. Hello pile number two, जिन्होंने भी पाइल टू या फिर फ्रेंडलीनेस को चूज़ किया है, देखते हैं कि आपके जो पर्सन है उनकी SECRET FEELINGS क्या है आपके लिए। सो गाइस, आपके लिए जो कार्ड्स आए हैं वो है five of wands, nine of wands, death, the source, strategy, transformation, conditioning, journey, goddess of the moon and the garden and the gate. So जो साइंस आपके या फिर आपके पर्सन के हो सकते हैं वो है यहाँ पे ए, ए, fire sign Aries, Leo, Sagittarius, okay, air sign Aquarius, Libra, Gemini, water sign Cancer, Scorpio, Pisces, earth sign Virgo, Taurus, Capricorn, सारे साइंस यहाँ पे मौजूद है गाइस, ओके। सो आपके पर्सन की SECRET FEELINGS क्या है हम देखते हैं। सबसे पहला चीज़ जो मुझे ये दिख रहा है कि ये जो पर्सन है बहुत ही ज़्यादा पैशनेट है आपको लेकर, इनके अंदर बहुत ज़्यादा पैशन है, अट्रैक्शन है आपको लेकर, ओके। ये बहुत ज़्यादा ही लाइक बहुत ही ज़्यादा एडिक्टेड है आपको लेकर, जो चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है आपको लेकर, ये जो पर्सन है बहुत ज़्यादा इनसिक्योर है आपको लेकर।
ओके, हो सकता है कि आप दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट्स होते रहते हैं या पास्ट में हुए थे, या जितने बार भी बातचीत करते हो कुछ दिन अच्छा चलता है फिर कन्फ्लिक्ट्स होता है, ठीक है, जिसकी वजह से ये पर्सन बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो जाते हैं आपको, क्योंकि ये पर्सन आपको खोना नहीं चाहते हैं, लेकिन सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो जाती है कि ये जो पर्सन है बहुत ज़्यादा ओवर पॉजिटिव हो जाते हैं आपको लेकर, ठीक है। पॉजिटिव ये पर्सन बहुत है, आपको भी शायद पता होगा, और इनसिक्योर है, ठीक है, इनको श्योरिटी नहीं है। अगर आप इनको श्योरिटी देते भी, अगर आप इनको बोलोगे भी कि नहीं मैं लॉयल हूँ और मैं बिल्कुल तुम्हारे साथ ही रहूँगा या रहूँगी, तब भी ये पर्सन आपको लेकर इनसिक्योर रहते हैं। इनको फिर भी डर लगता है कि नहीं बिल्कुल सिक्योरिटी नहीं है, बिल्कुल हो सकता है आगे चल के किसी और को डेट कर ले ये पर्सन, ऐसा सिचुएशन हो सकता है। ये जो पर्सन है आप दोनों के रिश्ते में ना ट्रांसफॉर्मेशन चाहते हैं। ये देखो यहाँ पे दो बार ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड, एक है डेथ और नीचे है ट्रांसफॉर्मेशन, देखो। ओके, तो ये जो पर्सन है, ये पर्सन चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में ट्रांसफॉर्मेशन आए, आप दोनों के रिश्ते में ट्रांसफॉर्मेशन आए। ये पर्सन नहीं चाहते कि सेम सेम चीज़ें चले। हो सकता है बहुत टाइम से सेम सेम फेस चल रहा है, सेम सेम चीज़ें हो रही है, कुछ ग्रोथ ही नहीं हो रहा है कनेक्शन में। ओके, तो ये पर्सन चाहते हैं कि एकदम बदलाव हो, नई तरीके से एक अच्छे वे में रिश्ता रिश्ता शुरू हो, क्योंकि the source है यहाँ पे, तो डेफिनेटली ये जो पर्सन एक पैशनेट न्यू बिगनिंग चाहते हैं आपके साथ, पैशनेटली। बहुत ज़्यादा सेक्सुअल एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है। हो सकता है ये पर्सन बहुत ज़्यादा सेक्सुअली सोचते हैं आपके लिए, सेक्सुअली बहुत ज़्यादा फील करते हैं, और इनकी ये SECRET FEELINGS हैं, ये आपको इन्होंने बताया नहीं होगा कभी, डिस्क्लोज इनको इन्होंने आपसे अच्छे से किया नहीं होगा। हो सकता है आपके लिए ड्रीम्स देखते हो, फैंटेसाइज करते हो, सेक्सुअली थॉट्स इनको आपके लिए आते हों। ओके, जिसकी वजह से ये जो पर्सन है ट्रांसफॉर्मेशन चाहते हैं। ये नहीं चाहते कि जैसे चीज़ें चल रही है कनेक्शन में वैसा चले, ये चाहते हैं कि कुछ मूवमेंट्स आए, कुछ बदलाव आए, एक पैशनेट स्टार्ट हो। ओके, और ये पर्सन बहुत डरे रहते हैं आपको लेकर, बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव है, ठीक है। ये आपको खोना नहीं चाहते, ये आपको हमेशा प्रोटेक्ट करके रखना चाहते हैं हर एक चीज़ में, कहाँ जा रहे हो, क्या कर रहे हो, नहीं कर रहे हो, ठीक है। हो सकता है कि ये बोलते ना हो, क्योंकि इनको मतलब ऐसा, इनको इनके अंदर की ऐसी है कि इनको नहीं पसंद कि कोई इनको बोले कि आप ऐसा क्यों बोल रहे हो, ठीक है, या फिर आप इतना ज़्यादा प्रोटेक्ट क्यों कर रहे हो, मेरी मेरी लाइफ है, तो ये सब इनको सुनना पसंद नहीं है, जिसकी वजह से हो सकता है कि आपको पता नहीं लगने देते हैं कि इतना ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव है या आपको लेके डरे रहते हैं, इनसिक्योर रहते हैं। ओके, और ये जो पर्सन है ना, ये पर्सन को ऐसा लगता है कि आपके साथ एक जर्नी है जो उन्हें कंप्लीट करनी है। ओके, इन्हें ऐसा लगता है कि आपके साथ डेफिनेटली उनकी एक जर्नी लिखी हुई है, डिस्टेंट जर्नी जो उन्हें कंप्लीट करना है, जो वो कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं। आपने फ्रेंडलीनेस का कार्ड चूज़ किया, डेफिनेटली ये जो पर्सन है आपके साथ पार्टनरशिप चाहते हैं, आप लोग soulmate, high level of soulmate connection में हो सकते हो, ट्विन फ्लेम हो सकते हो। ओके, तो ये जो पर्सन है आपके साथ एक फ्रेंडलीनेस चाहते हैं, पार्टनरशिप चाहते हैं, ये बहुत ज़्यादा इमोशनली फील करते हैं वो, और आपको ऐसे परफेक्ट स्पाउस देखते हैं, परफेक्ट पार्टनर देखते हैं, परफेक्ट लाइफ पार्टनर के रूप में ये पर्सन आपको देखते हैं। लेकिन हो सकता है कि ये पर्सन आप खुल के कभी इन्होंने बताया नहीं, भी बताया इन्होंने, अगर आपने कभी पूछा होगा तो इन्होंने बताया होगा हाँ अच्छा है, देखेंगे फ्यूचर में, सोचेंगे, ठीक है, ऐसे ऐसे इनको आंसर्स आपको मिलता होगा इनडायरेक्टली, ठीक है। तो आपको ऐसा लगता होगा कि पता नहीं इस इंसान के लाइफ में, माइंड में क्या चल रहा है। तो जो भी सिचुएशन है, ये जो पर्सन है नई बिगिनिंग्स चाहते हैं, मूवमेंट्स चाहते हैं, ये चाहते हैं कि करीब आओ आप लोग। ओके, एंड ये जो पर्सन है, इस पर्सन को ऐसा लगता है ना कि आप लाखों में एक हो, ओके। ये जो पर्सन है इसको, इनको लगता है आप लाखों में एक हो, लेकिन ये आपको पता नहीं लगने देते हैं। शायद आपको बहुत ज़्यादा ये नॉर्मल फील करवाते हैं, या कभी आपको स्पेशल फील करवाते हैं तो कभी बहुत नॉर्मल फील करवा देते हैं। तो आपको भी इन्फीरियर कॉम्प्लेक्सिटी इस पर्सन की वजह से आ जाती है, ओके, कि पता नहीं आ, मैं डिज़र्विंग हूँ या नहीं हूँ इस पर्सन के लिए। लेकिन ये जो पर्सन आपको लाखों में एक देखते हैं, ठीक है, इन्हें ऐसा लगता है कि आप आपकी तरह इंसान पाना बहुत मुश्किल है। अगर उनके लाइफ में आप हो तो उनकी उनके लिए एक ब्लेसिंग की तरह। The garden and the gate, ये जो पर्सन है इनको ऐसा लगता है कि जो भी खुशियाँ हैं वो आपके साथ ही है, ठीक है। मतलब हो सकता है कि जब आप इनसे मिले थे ना तब उनका एक डार्क फेस चल रहा था, और जब आप इनके लाइफ में आए तो इनके लाइफ में आपने ब्लॉसमिंग और पूरी तरीके से जैसे ग्रोथ भर दिया, ठीक है, ग्रोथ भर दिया इनके लाइफ में। एक डार्कनेस है, आपने पूरे तरीके से इन्हें एक पाथ ऑफ लाइट दिखाया, आपने इन्हें एक एक वे दिखाया जीने का। तो ये सब चीज़ को ये पर्सन बहुत, तो ये जो पर्सन है इनको ये बहुत ज़्यादा आपको मतलब आपको आपके लिए थैंकफुल है, ठीक है, थैंकफुल वर्ड, ओके, थैंकफुल है इन द सेंस ये हो सकता है कि आपने इनको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बहुत कुछ सिखाया है लाइफ में, इन्हें ग्रोथ करने में हेल्प किया है, इन्हें बहुत सारी चीज़ों की मीनिंग समझने में हेल्प किया है, इन्हें लाइफ की मीनिंग समझने में हेल्प किया है। तो इन्हें ऐसा लगता है कि जब आप इनके लाइफ में आए तो इनके लाइफ बहुत ज़्यादा चेंज हो गई, ट्रांसफॉर्म हो गई, एक खुशनुमा माहौल क्रिएट हो गया इनके लाइफ में, ओके। एंड ये जो पर्सन है आपको एक चांद की तरह देखते हैं, ठीक है, आपको ऐसे बहुत ज़्यादा प्रीशियस मानते हैं आपको। हो सकता है कि आपको उन्होंने कभी कंपेयर किया भी हो मून के साथ, ओके। बहुत ज़्यादा ये पर्सन आपको एडमायर करते हैं, पसंद करते हैं एंड बहुत ज़्यादा प्रीशियस मानते हैं वो आपको, ओके। अगर वो आपसे दूरियां बनाते हैं तो ये यही ऑप्शन है कि उन्हें ऐसा लगता है कि अगर ये आपसे बातचीत करेंगे तो हो सकता है पूरे तरीके से रिश्ता ख़राब हो जाए, टूट जाए, ठीक है, या फिर आप हर्ट हो जाओ, जिसकी वजह से हो सकता है ये बातचीत नहीं करते हैं, ठीक है, क्योंकि इनसिक्योर बहुत है ये आप, आपको लेकर, ठीक है। तो इनके माइंड्स में बहुत डाउट्स है आपको लेकर, शक बहुत है, ओके, और कुछ कन्फ्यूजन्स, डर है इनको, ठीक है, आपको लेकर। लेकिन फिर भी क्यों है? क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा हायर लेवल में देखते हैं, ऐसा लगता है कि आपके पास सब कुछ है और आप बहुत ज़्यादा प्रीशियस हो, ओके। बट सोल कनेक्शन तो ये फील करते हैं और ये आपके लिए स्ट्रैटेजीज बनाते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि ये पर्सन तो कोई एक्शन ही नहीं ले रहा है, ना बात करता है, ना कुछ करता है, तो लेट मी टेल यू, ये पर्सन आपके लिए स्ट्रैटेजीज बनाते हैं, okay. Strategy in the sense plannings करते हैं कि कैसे क्या चीज़ें आगे करना है, ठीक है। आ, आप एक्सपेक्ट भी नहीं करोगे, आपको लगेगा कि नहीं ये तो बेतुकी बातें हैं, हम तो सुन रहे हैं कब से, इस पर्सन का तो कुछ एक्शन नहीं है, इग्नोर करना है, ब्लॉक करना है। ये पर्सन आउट ऑफ नोवेयर आ जाएंगे, आपको कॉन्टैक्ट कर लेंगे या आपको मिलने बुला लेंगे या कुछ करेंगे, अचानक से होगा, ठीक है। ये पर्सन आपके लिए प्लानिंग्स करते हैं, आप दोनों की फ्यूचर प्लानिंग्स करते हैं, ये अभी भी स्ट्रैटेजीज बना रहे हैं। अगर आप लोग सेपरेशन में हो, कन्फ्लिक्ट्स हुआ है, तो ये पर्सन अभी भी स्ट्रैटेजीज बना रहे हैं कि आपको ये फिर से कैसे वापस पाए, कैसे चीज़ें ठीक कर लें, कैसे ट्रांसफॉर्मेशन आए बीच में, कैसे चेंजेस हो, कैसे नई शुरुआत हो। तो सारी चीज़ें ये पर्सन प्लानिंग प्लॉटिंग करके ही करते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा कैजुअल हैं, जैसा चल रहा है वैसे चला रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा सोच समझ कर प्लानिंग्स करके आगे बढ़ते हैं और अभी भी ये पर्सन आपके लिए स्ट्रैटेजीज बनाते हैं, ठीक है। और आपको पता नहीं लगने देंगे कि कब ये पर्सन आपके लाइफ में एंट्री कर लेंगे, फिर कब से रीयूनाइट हो जाओगे आप लोग।
ओके सो बहुत ज़्यादा इमोशंस मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं। पार्टनरशिप तो चाहते ही हैं, प्यार भी है यहाँ पे, ठीक है। और आपके आप आपके बेस्ट फ्रेंड बनना चाहते हैं, ये सबसे ज़्यादा मुझे दिख रहा है, ठीक है। ये लवर से भी पहले आपके बेस्ट फ्रेंड बनना चाहते हैं, जहाँ पे ये चाहते हैं कि आप उन्हें सब कुछ बताओ, क्योंकि इनसिक्योर है। अब हो सकता है ऑनलाइन डेटिंग है या लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन है या जो भी कनेक्शन है, लेकिन इनको डाउट्स है, ठीक है। हो सकता है कि इन्हें डर रहता है आपकी खूबसूरती पे और आपकी जो एबिलिटीज़ है उन पर इनको डर लगता है कि पता नहीं काश आप इन्हें अगर छोड़ दोगे तो क्या होगा। ये सब सिचुएशंस मुझे दिख रही है क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रीशियस मानते हैं आपको, पर आपके लिए प्लानिंग्स प्लॉटिंग ये करते हैं। इनके फ्यूचर प्लानिंग्स भी, मैं इनके फ्यूचर प्लानिंग्स में भी आप इंक्लूडेड हो कहीं ना कहीं, ठीक है, कहीं ना कहीं इंक्लूडेड हो। ओके, सो ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है। और ये जो पर्सन है, ये पर्सन आपके साथ रहना चाहते हैं, ठीक है। इन्होंने शायद ड्रीम्स देखा है कि इनका एक घर होगा जहाँ पे गार्डन्स होंगे, फ्लावर्स होंगे, वहाँ पे आप होंगे, आप दोनों टाइम स्पेंड कर रहे होगे, आपकी बेबी होगी एक फीमेल फीमेल ओके, एक बेबी गर्ल होगी, ओके। हो सकता है ये सब बातें उन्होंने आपको कभी बताया नहीं हो खुल के, ओके, क्योंकि इनको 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 ट्रांसफॉर्मेशन चाहिए, इनको बदलाव चाहिए। जैसे कनेक्शन में कन्फ्लिक्ट्स होता है, झगड़ा होता है, इनसिक्योरिटीज़ है, ये सबको ये हटा देना चाहते हैं, दूर भगा देना चाहते हैं, ओके। और इनके अंदर भी हो सकता है ट्रांसफॉर्मेशन आया है जिसके बाद ये पर्सन की जो थॉट प्रोसेस है आपको लेकर चेंज हुई है। सो ये सब इनकी मुझे दिख रही है। और बहुत ज़्यादा सेक्सुअली भी फैंटेसाइज करते हैं, अगर कनेक्शन आप दोनों का रहा है तो उस कनेक्शंस को, उस टाइम्स को ये पर्सन याद करते हैं, ओके। और ऐसे भी अगर नहीं भी हुई है तभी ये पर्सन बहुत ज़्यादा सेक्सुअली आपके लिए सोचते हैं, बहुत ज़्यादा फील करते हैं, ओके। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है। सो गाइस ये थी आप लोग की रीडिंग। आई होप आप लोग को पसंद आएगा। पसंद आए, रेजोनेट हुई है तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय पाइल टू।